महा भारत युद्ध में तेरवा दिवस, कौरवों और पांडवों दोनों के लिए सबसे त्रासत दिन था। तेरवा दिन एक ऐसा दिन था जब अनीती अपने चरम पर थी। मैं आज आपको उसी तेरवे दिवस की दास्तान इस कविता के माध्यम से सुनाने जा रहा हूँ। जब कुरुक्षित्र की समर भूमि में सर्शयया पर भीश्म हुए तब कुरुकलंक के नैनों में क्रोधागनी लगी और ग्रीश्म हुए। गुर्देव बनेंगे सेना पती यह चाल चली थी शक्नी ने जिसमें फसकर सब जूज रहे वो जाल बुना था शक्नी ने। इस बार चली थी चाल अजब जिसमें न कोई संदी हो गुरुवर द्वारा वो जेश्ट पांड़ सु समर भूमि में बंदी हो। फिर पांडव सेना में गुरुवर ने ऐसा तांडव रित किया। सब समर मुंड से पाट दिये कुछ ऐसा चित्र विचित्र किया। निज सेना की यह तशा देख और जुन को क्रोध अपार हुआ। बज उठा कृष्ण का पांच जन ने फिर गांडव का टंकार हुआ। कौरव सेना के होश उड़े जब गुरुवर का रथ चूर हुआ। जो सोचा था वैं विपल हुआ। सब सपना चकना चूर हुआ। फिर कहा द्रोण ने दुर्योधन। मैं उससे पार न पा सकता। अरजुन के रहते धर्मराज को बंदी नहीं बना सकता। फिर कहा द्र्गड़तोंने मिलकर हम पनाफे प्राण लडाएंगे cortex हम अरजुन को लल्का रहेंगे और दूर तलक ले जाएंगे heavens हम जान रहें हैं अर्जुन से पा सकता कोई पार नहीं पर इस से बढ़कर मित्र तुमें मैं दे सकता उपहार नहीं फिर क्या था फिर क्या था ऐसी नीती बनी जिसको सबने मन्जूर किया उसने अर्जुन को ललकारा और समर भूमी से दूर किया अर्जुन के जाते गुरुवर ने फिर कुछ न भी निसन रचना की, जिसका भेदन हो सके नहीं, उस चक्रविव की रचना की, पांडव से ना भैभीत हुई, यह देख शत्रुदल सुखी हुए, जो सदा शांचित रहते थे, वे धर्मराज भी दुखी हुए, निजसन नित को दुखी देख, फिर शेर बबर को जगना था, जो धनी धनुष के बनते थे, उनको भी नाक रगड़ना था, है उमर अठारा, बरस मगर ये बड़ा धनुष का धन्नु है, सब ने देखा कोई और नहीं, यह अर्जन सुत अभिमन्यू है, मैं इसका भेदन कर दूंगा, यह भेद गर्भ मैं सुना हुआ, दादा जी, चिन्ता दूर करो, यह सुनसा हस्व गुना हुआ, फिर अभिमन्यू के पीछे ही, कुछ देश चले, कुछ देइन चले, कुछ पैदल घोडे, रत सवार ले, गदा गदा धर भीन चले, अभिमन्यू को ना रोग सका, वो तीसरे पार हुए, पर राजुदार पर जैदर्थाचारों भाई लाचार हुए, अभिमन्यू ने मुढ कर देखा, पीछे ना कोई अपना था, पर विचलित तनिक ना हुआ, वीर ऐसा ही उसका सपना था, कोई एक भड़ा, कोई दो दो संग, कोई ले, जुंडों का जुं तामा को, गुरुद्रों कर्ण को हरा दिया, फिर मारा शकनी मामा को, वै कर्ण भिडा जो दुरियो धन के विजय लक्ष की आशा था, वो कर्ण भिडा जो दुरियो धन के अंतरमन की भाशा था, वै कर्ण भिडा जो एक साथ सो बाण चलाने वाला था, वै कर्ण भिडा ज रत सहित धरा पर पड़ा मिला कुछ चेत हुआ तो भाग गया वो दूर सभी को खड़ा मिला फिर दुर्योधन हो गया कुपित ले सब का नाम पुकारा है सब इसे साथ मिल कर मारो ऐसा देश हमारा है फिर एक साथ बिढ़ गए साथ सातों ने ऐसा काम किया रत तोड सार्थी को मारा गोडों का काम तमाम किया तलवार दीर जब डूट गए तो रत के चक्के उठा लिये उस रत के डूटे चक्के से कितनू के चक्के छुड़ा दिये यह देख अधम दुशासन ने तब सर पर गणा प्रहार किया गिर गया धरा पर वीर तबी पीछे से उसने वार किया सब नियम युद्ध के भूल गए और ऐसा अत्याचार किया फिर बारी बारी से सब ने उसके सीने पर वार किया सब माया पत की लीला है मैं कृष्ट न लिखूं कितनों को धूल चटाया है कितने कुरूओं के नाम लिखूं शब्दों में सहज सुशीला पन अब कविता को विश्राम लिखूं मैं उस बालक अभिमन्यों को अब अंतिम भार प्राम लिखूं